hello friends, आज के वीडियो में हम यह जानना सीखेंगे कि हमारे bank account से हमारा Aadhaar Card link है या नहीं। वीडियो शुरू करने के पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गूगल पर जाएंगे और यहाँ पर सर्च बार में टाइप करेंगे U I D A I. U I D A I को टाइप करके इसे सर्च कर देंगे। सर्च करते ही हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर पहली website U I D A I dot G O V dot in पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने इस तरह का पेज शो होगा। इस पेज में ऊपर की तरफ लेफ्ट साइड में थ्री लाइन दिखाई दे रही हैं, जिन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही कुछ इस तरह का पेज शो होगा। यहाँ पर माई आधार पर क्लिक करेंगे। माई आधार पर क्लिक करते ही इसमें हमें आधार सर्विस पर क्लिक करना होगा। आधार सर्विस पर क्लिक करते ही हमारे सामने इस तरह का पेज शो हो जाएगा। इस पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज शो होगा। इसके बाद इस पेज को और स्क्रॉल करेंगे तो हमें check Aadhaar bank link status का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने इस तरह का पेज शो होगा। इस पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर हमें अपने 12 अंकों का Aadhar number फिल करना होगा। Aadhar number को फिल करने के बाद नीचे दिए गए कैप्चा को फिल करना होगा। कैप्चा फिल करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। सेंड ओटीपी पर क्लिक करते ही हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी नंबर आएगा। इस ओटीपी नंबर को यहाँ पर फिल कर दें। ओटीपी नंबर को फिल करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर दें। सबमिट पर क्लिक करते ही न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पर यदि आपका आधार लिंक होगा तो कुछ इस तरह का मैसेज शो होगा और इसमें आपके बैंक का नाम भी शो होगा। Thanks for watching, please subscribe.